नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV Bihar और मैं हूं आपके साथ सृष्टि मैथान। और अब वक्त हो चला है आज की दिन भर की बड़ी खबरों का, बिहार के छोटे बड़े इवेंट्स का, जिनसे आपका बाखबर होना है जरूरी। तो आज सबसे पहली खबर होगी बिहार में दंगों की। बड़े उपद्रव हुए हैं बिहार के कुछ जिलों में, किस कारण और क्या इंपैक्ट है जानेंगे। तब तक दूसरी बड़ी खबर, सेकंड बिग न्यूज भी उपद्रवों से जुड़ी है, जहां अब इन दंगों का राजनीतिकरण होने लग गया है। जी हाँ, जिसका डर था वही देखने को मिला और अब इन दंगों पर पॉलिटिकल एंगल तलाशा जा रहा है, वाद प्रतिवाद देखा जा रहा है। तो बयान भी आपको सुनाएंगे, बाकी खबरों से भी आपको रूबरू कराएंगे, लेकिन उससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। पीएम मोदी की डिग्री मुद्दे पर Ravi Shankar प्रसाद का वार, दिल्ली सीएम को घेरा, बोले पहले झूठे इल्जाम लगाते हैं फिर माफी मांगते हैं Kejriwal. बिहार में एक बार फिर दंगे, Ram Navami जुलूस के दौरान बिगड़े हालात, धारा 144 लागू, दो गुटों में बवाल। गृहमंत्री अमित शाह का Sasaram दौरा रद्द, दंगों से बिगड़े हालात, प्रशासन ने कार्यक्रम पर लगाई रोक, कहा सुरक्षा का सवाल। Sasaram दौरा रद्द होने से भड़के Samrat Chowdhary, दिया बड़ा बयान, कहा Nitish का हमारे लोगों से सौतेला जैसा बर्ताव, लगाए बड़े इल्जाम। बीजेपी का आरोपों पर Nitish का पलटवार, कहा बीजेपी को भूलने की आदत, Sasaram दंगे से जुड़ा था मुद्दा, बोले nitish kumar. बीजेपी का Nitish परिवार, बोले लालू की संगत और पीएम के ख्वाब, बोले सुशील मोदी, कहा ऐसे कैसे दिखेंगे केंद्र के काम। बिहार में एक बार फिर मौसम ने ली करवट, अगले 24 घंटे तक बारिश के आसार, साथ में तेज तूफान और ओले भी कई जिलों में जारी ऑरेंज अलर्ट। गया में हैवानियत की सारी हदें पार, खेत में लवारिस मिला एक महिला और बच्ची का शव, दोनों के मां बेटी होने की आशंका अब तक नहीं हो सकी शिनाख्त। पूर्व केंद्रीय मंत्री Ravi Shankar प्रसाद ने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिस दौरान Ravi Shankar प्रसाद ने Arvind kejriwal पर जमकर हमला बोला। आपको बता दें कि arvindkejriwal लगातार पीएम की डिग्री को लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं, जिस मामले पर गुजरात हाईकोर्ट ने arvindkejriwal पर पच्चीस हजार का फाइन लगाया है। और अब इस मामले में केंद्रीय मंत्री Ravi Shankar प्रसाद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान arvindkejriwal पर जमकर हमला बोला, जहां Ravi Shankar प्रसाद ने कहा कि गुजरात यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर पीएम मोदी की डिजिटल डिग्री उपलब्ध है। इसके बावजूद arvindkejriwal इस मुद्दे को उठाते हैं, जिस वजह से आज पहली बार मुख्यमंत्री को कोर्ट ने फाइन लगाया है। Ravi Shankar प्रसाद ने इसे शर्मनाक बताया और आगे कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal पर नरेंद्र मोदी के खिलाफ झूठ फैलाने का आरोप है और साथ में यह भी कहा कि Kejriwal पहले झूठे आरोप लगाते हैं, बाद में माफी मांगते हैं। इसके अलावा Ravi Shankar प्रसाद ने arvindkejriwal के साथियों को भी आड़े हाथों ले लिया, जहां Ravi Shankar प्रसाद ने कहा कि जिनके साथी मनो-, मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन भ्रष्टाचार के मामले में जेल में बंद हैं, वो लोग पीएम नरेंद्र मोदी के विकल्प बनने की बात कर रहे हैं।
तो वहीं बिहार में Ram Navami जुलूस के दौरान कई जिलों में उपद्रव की खबर सामने आई है, जिसमें सबसे ज्यादा उपद्रव Sasaram और नालंदा में देखने को मिला। वहीं बात करें Sasaram उपद्रव की, तो ये उपद्रव Ram Navami में जुलूस के दौरान दो समुदाय के बीच में देखने को मिला, जहां बताया जा रहा है कि सहजलाल पीर मोहल्ले में Ram Navami जुलूस के गुजरते ही दोनों पक्षों में हिंसक झड़प हो गई, जिसके बाद पत्थरबाजी और गोलीबारी का सिलसिला शुरू हो गया। वहीं इस मामले में अब तक 14 लोग घायल हो चुके हैं, जिसमें एक व्यक्ति की गोली लगने से की खबर सामने आ रही है। इसके अलावा पथराव में कई पुलिसकर्मी भी घायल हो गए हैं। वहीं नालंदा के कई इलाकों में जुलूस के दौरान भारी उपद्रव देखने को मिला, जिसके बाद दोनों जिलों में तनावपूर्ण स्थिति बनी हुई है। बता दें कि Sasaram में Ram Navami को लेकर शुक्रवार को भारी संख्या में लोगों ने जुलूस में हिस्सा लिया। वहीं Sasaram में उपद्रव के बाद शाहबाद ब्लॉक के डीआईजी मौके पर पहुंचे, जिसके बाद दंगे को काबू में लाया गया। गृहमंत्री अमित शाह का Sasaram का कार्यक्रम रद्द हो गया है। बता दें कि Sasaram में Ram Navami जुलूस के दौरान उपद्रव हो गया था, जिसके चलते प्रशासन को इलाके में धारा 11 लागू करनी पड़ी। इसी कारण अमित शाह को Sasaram कार्यक्रम रद्द करना पड़ा, जिसके बाद अब अमित शाह सिर्फ नवादा के कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। बता दें कि अशोक जयंती के मौके पर अमित शाह ने Sasaram में एक कार्यक्रम में हिस्सा लेना था, जिसके बाद अगले दिन गृह मंत्री अमित शाह को नवादा के लिए कूच करना था। वहीं इस मामले पर पुलिस ने बताया कि दोनों जगह में अब स्थिति नियंत्रण में है। तो वहीं अमित शाह के Sasaram कार्यक्रम कैंसिल होने से बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष Samrat Chowdhary ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान nitish kumar पर जमकर आरोप लगाए हैं, जहां Samrat Chowdhary ने कहा कि बिहार सरकार बीजेपी के लोगों के कार्यक्रम के साथ सौतेला जैसा व्यवहार करती है। Samrat Chowdhary ने कहा कि अशोक जयंती को लेकर बीजेपी का Sasaram में एक आयोजन था, लेकिन वहां धारा 144 लागू कर दी गई। इस वजह से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का Sasaram दौरा रद्द कर दिया गया। इसके अलावा Samrat Chowdhary ने nitish kumar पर तंज कसा, जहां Samrat Chowdhary ने कहा कि nitish kumar से अब बिहार नहीं संभल रहा है। Samrat Chowdhary ने कहा कि Sasaram में हिंसा के बाद भी सरकार हाथ पर हाथ रखकर बैठी हुई है, जिससे ये साफ है कि nitish kumar से अब बिहार नहीं संभल रहा है। तो वहीं बिहार के Sasaram और नालंदा में शुक्रवार को हिंसक झड़प देखने को मिली, जिसको लेकर nitish kumar ने बीजेपी के हमलों पर पलटवार किया है, जहां सीएम nitish kumar ने कहा कि कोई भी केंद्र के मंत्री बिहार आते हैं तो उनको सुरक्षा दी जाती है, राज्य सरकार अपनी जिम्मेदारी निभाती है, हम इन चीजों का ध्यान रखते हैं। इसके अलावा अमित शाह की रैली से जुड़े सवालों पर nitish kumar का जवाब आया कि अमित शाह के दौरे रद्द होने को लेकर सीएम को कोई जानकारी नहीं है। वहीं nitish kumar ने घटना पर शोक जताया है और भरोसा दिया कि प्रशासन इस मुद्दे को लेकर अलर्ट है।
राज्यसभा सदस्य सुशील मोदी ने शुक्रवार को Nitish kumar पर हमला बोला, जहां सुशील मोदी ने कहा कि लालू प्रसाद की संगत, कुर्सी का मोह और आंखों में पीएम बनने के सपने भरे होने की वजह से Nitish kumar को सबसे तेज विकास करने वाली केंद्र सरकार के काम नहीं दिखाई दे रहे हैं। जहां सुशील मोदी ने केंद्र सरकार के बिहार में किए गए बड़े प्रोजेक्ट का हवाला दिया। सुशील मोदी ने बताया कि केंद्र सरकार ने 8000 करोड़ की लागत से बरौनी खाद कारखाने का आधुनिकीकरण कराया। इसके साथ साथ पटना मेट्रो प्रोजेक्ट का ऋण दिलाने में बड़ी भूमिका निभाई, लेकिन Nitish kumar ने ट्वीट करके प्रधानमंत्री को धन्यवाद तक नहीं दिया। सुशील मोदी ने कहा कि एक तरफ Nitish kumar केंद्र पर काम न करने के अनर्गल आरोप लगाते हैं और दूसरी तरफ केंद्रीय योजनाओं में रोड़ा अटकाते हैं ताकि प्रधानमंत्री को कोई श्रेय ना मिल सके। मौसम विभाग की ओर से अगले 24 घंटों के अंदर भारी बारिश और ओलावृष्टि की संभावना जताई जा रही है। इस दौरान प्रदेश के कई जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है। वहीं मौसम विभाग की माने तो राजधानी पटना, बक्सर, गया समेत दक्षिण बिहार के कई जिलों में खराब मौसम का असर देखने को मिलेगा। वहीं इसके साथ ही मौसम विभाग ने इन जिलों के लोगों को आंधी तूफान से सतर्क रहने की भी चेतावनी दी है, जिसमें राजधानी पटना, औरंगाबाद, गया, बक्सर समेत दक्षिण बिहार के कई जिलों में आंधी के साथ ही ओले गिरने की भी आशंका जताई जा रही है। मौसम को देखते हुए विभाग ने किसानों को अपनी फसल के बर्बाद होने के आसार भी बताए। तो वहीं बिहार के गया से एक दिल दहलाने वाली खबर सामने आ रही है, जहां जिले के रफीगंज के एक खेत में करीब 30 वर्षीय महिला और एक 8 साल की बच्ची का शव मिला है, जिसके बाद पूरे इलाके में हड़कंप मच गया है। वहीं बता दें कि सूचना मिलते ही पुलिस ने महिला और बच्ची के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है, जहां दोनों के मां बेटी होने की आशंका जताई जा रही है, मगर अभी तक शवों की शिनाख्त नहीं हो सकी है। वहीं डीएसपी गुलशन कुमार ने बताया कि शवों को सर पर चोट के निशान लगे हुए हैं, जहां प्रथम दृष्टया ऐसा लग रहा है कि मां बेटी की हत्या कर शवों को कहीं और से लाकर यहां फेंका गया है। हालांकि इस मामले में पुलिस हर एंगल से जांच कर रही है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। मैं लौटूंगी बाकी खबरों के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV Bihar.